मैं कैसे अपने जीवन का एक लक्ष तै करूँ और कैसे उसे हासिल करने के लिए अपनी परस्णालिटी को डेवलप करूँ? आपके जो सपने, लक्ष और आकांक्षा हैं, बहतर होगा कि आप इस पर थोड़ा और समय लगा कर देखें कि क्या ये आपके लिए कोई माईने रखेगा पचीस या पचास साल के बाद जब आप मर रहे होंगे, क्या ये फिर भी आपके लिए माईने रखेगा? आपको इस पर गौर करना चाहिए, आप जिस चीज की आकांक्षा कर रहे हैं, जिस चीज का सपना देख रहे हैं, जो लक्ष आपने तए किया हैं, क्या वो वास्ताव माईने रखेंगे? क्योंकि इन में से ज्यादा तर लक्ष फंदे हैं, वो फंदे हैं, आप उसमें पिर में उन्होंने जो सपना देखा था, वो खुश किस्मत हैं कि वो सच नहीं हुआ. आया ना, अगर आपके जीवन में आपके हर इच्छा और हर सपना सच हो जाता, तो क्या आप इसे सह पाते? सौभाग इसे उन में से कई चीजें निकल गई और कभी सच नहीं हुई, है अगर आपकी उम्र का कोई भी व्यक्ति अपने जीवन के लक्षत ताय करना चाहता है, तो अच्छा होगा कि वो अपने आसपास के सभी प्रभावों से एक ब्रेक ले लें. सामाजिक प्रभाव, परिवार के प्रभाव और दूसरे प्रभावों से अलग कहीं और चले जल्दबाजी में अपने लक्ष ताय ना करें. जल्दबाजी में ताय किये गए लक्ष उस समय आपको बहुत महत्रपून लगेंगे. कल सुबह आपको पता नहीं कि आप उसके साथ क्यों उल्जे हुएं, तो यह अच्छा होगा. अगर आप अपना जीवन ताय करने वाले हैं, तो अच्छा होगा कि आप ऐसा उस समय करें, जब आप बहुत ही शांत, खुश और स्पष्ट दिमाग के साथ हों. है ना? अपने आसपास की किसी भी चीज से प्रभावित होकर नहीं. अकेले बैठ कर सोचें कि आप अपने जीवन में वास्तव में क्या बनना चाहते ह हैं. कौन सी चीज हमेशा महतुपूर्ण होगी आपके लिए? किसी और के लिए नहीं, आपके लिए. और आपको उसके लिए परसनालिटी बनाने की ज़रूरत नहीं है. आप उस दिशा में महनत कीजे, ज़रूरी परसनालिटी अपने आप बन जाएगी. आपको परसनालिटी शब्द परसोना से बना है. परसोना का अर्थ ग्रीक भाषा में, माफ केजे, लैटिन में होता है मुखोटा, एक मुखोटा, जिसे पुराने थेटरों में इस्तिमाल किया जाता था. एक है व्यक्ति कई किरदार निभाया करता था. मान लीजे, स्टेज पर र राम की तरह बोलते हैं, उसे नीचे रखते हैं. ये मुखोटा लगाकर सीता की तरह बोलते हैं, उसे नीचे रखते हैं. ये वाला लगाकर हनुमान की तरह बोलते हैं और फिर नीचे रखते हैं. नाटा किसी तरह किये जाते थे. तो इन मुखोटों को ही परसोना कहा जाता तो personality का मतलब है कि आपने एक मुखोटा लगाया और वो मुखोटा आपके चेहरे से जिपक गया, आप उसे निकाल नहीं पा रहे हैं। अगर आप अपने जीव के साथ संपर्क में हैं, तो आपको personality क्यों चाहिए? इसकी कोई जरूरत नहीं है, आप अलग-अलग जगाहों पर अलग-अलग personality रख सकते हैं। आप पहले से ऐसे हैं, या एक ही personality के साथ अटक गए हैं, कुछ लोग अटक गए हैं, साधारन दिमाग क सिर्फ एक personality होती हैं, दूसरे लोगों की जीवन के अलग-अलग शेत्रों में अलग-अलग personality होती हैं, है ना? अगर आपने मुझे 1999 से पहले देखा होता, यानि ध्यान लिंग की प्राण प्रतिष्ठा से पहले, तो मैं एक बिलकुल अलग तरह का विक्ती था, ठीक है? इस हद तक कि मेरे बारे में हर चीज अलग थी, उससे पहले भी ऐसी चीज़ें हुई थी, जो मेरे काबू में नहीं थी, मगर ये जान बूच कर किया गया था उस समय मेरा दिमाग सिर्फ एक ही मकसद पर केंद्रित था, मैं एक तरीके से हुआ करता था मुझे नहीं लगा था कि मैं उसके बाद जीवित रहूंगा, मगर किसी ना किसी तरह चीज़ें होती गई फिर मैंने सोचा, अब काम पूरा हो गया है, अब मैं अपनी परस्नालिटी को पूरी तरह बदल लेता हूँ उस मकसद के लिए मैंने एक खास तरह की परस्नालिटी अपना रखी थी और अब जब वो पूरा हो चुका है, मैंने सोचा कि उसे बदल लेते हैं मैंने अपने करीबी लोगों से कहा, मैं अपनी personality बदलने जा रहा हूँ, हैरान मत हो न, मैं अभी भी वही बंदा हूँ उन्होंने कहा, कोई बात नहीं, वगेरा वगेरा, मैंने कहा, बस मेरे साथ बने रहना, क्योंकि मेरे बारे में हर चीज बदल जाएगी जिस तरह मैं काम करता हूँ, बोलता हूँ, कपड़े पहनता हूँ, जिस तरह हर चीज करता हूँ, वो बदल जाएगा उन्होंने कहा, कोई बात नहीं, हम आपको जानते हैं, आपसे प्यार करते हैं मैंने कहा, लेकिन मुझे कसके पकड़े रहना, क्योंकि जब चीज़ें बदलती हैं, तो लोग अलग हो जाते हैं बहुत से लोग अलग हो गए, क्योंकि उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था जिस व्यक्ति को वो जानते थे, वो कहा गया, वो व्यक्ति बस गायब हो गया ये एक नए व्यक्ति है, वो इस नए व्यक्ति के साथ पैचान नहीं जोड़ पा रहे थे मैंने उन्हें बता कर खुद को बदला, इसके बावजूद वो अलग हो गए कई सारे लोग, कई सारे लोग जो मुझे बहुत प्रिय थे और मेरे बहुत करीब थे, वो छोड़ कर चले गए क्योंकि मैं नाटकी तरीके से बदल गया, और मैंने उन्हें बताया था कि मैं बदलने जा रहा हूँ क्योंकि काम का एक चरण पूरा हो चुका है, अब मेरी परस्नालिटी को बदलने का समय था मैं जैसा दिखता हूँ, जैसे कपड़े पहनता हूँ, जैसे बोलता हूँ, मैं जैसा हूँ मेरे बारे में हर चीज, यहां तक कि मैंने अपनी पसंद का खाना भी बदल दिया, मैंने अपनी परस्नालिटी बदली, तो मैंने सोचा कि अपना खाना भी बदल दूँ तो personality ऐसी चीज है जिसे आपने अपनाया है मगर उससे लेकर आप इतने बेखबर हो गए हैं कि आपको वो असली लगने लगी है आप पूछ रहे हैं कि इसे कैसे डेवलप करें इसका मतलब है कि आप उसे बना रहे हैं, है न? आपके कामकाज के लिए जैसे जरूरी हो, इसे वैसा बनाएं लेकिन आपके पास उसे उतार कर नीचे रखने के आजादी होनी चाहिए अगर वो आपके चेहरे से चिपक गई तो बहुत दुख मिलेगा फिर सारी पीड़ा आपको भूगतनी होगी आप किसी भी तरह की personality अपना सकते हैं मगर जब आप उसे हटाना चाहें, तो आपको उसे हटाने में सक्षम होना चाहिए एक संथ हुआ करते थे वो इतने बुद्धिमान थे कि लोग उनके पास जाते थे और उनके आसपास भीड लगी रहती थी राजा भी उनके पास गया उसे लगा कि इतने बुद्धिमान व्यक्ति को उसके दर्बार में होना चाहिए तो उसमें संथ से कहा आपको मेरा मुख्य मंत्री बन जाना चाहिए क्योंकि आपके जैसे बुद्धिमान व्यक्ति को पेड के नीचे बैट कर अपनी बुद्धि व्यर्थ नहीं करनी चाहिए आपको लोगों के काम आना चाहिए संथ ने कहा ठीक है मगर मेरी एक शर्थ है आपको अपने महल में मुझे एक कमरा देना होगा जहां मैं हर दिन एक घंटा बिताऊंगा आप कभी उस कमरे में नहीं आएंगे कभी नहीं पूछेंगे कि ऐसा क्यों है कभी उसमें जबरदस्ति नहीं गुसेंगे कुछ नहीं उस कमरे में आप, आपके नौकर, आपके गुप्तचर, कोई नहीं आ सकता राजा बुला कोई दिक्कत नहीं है, मुझे क्या दिक्कत होगी आपको एक कमरा चाहिए, मैं आपके कमरे में तांक जाक्यों करूँगा, मुझे मन्जूर है फिर जब भी, कोई एहम बैठक होने वाली होती, वो सन जो अब मंत्री बन गया था वो राज महल के हिसाब से वैसे कपड़े पहनता था, मगर वो अंदर जाकर एक घंटे के लिए, खुद को एक कमरे में बंद करता और फिर बाहर आता कुछ महिने और साल बीद गये मगर फिर राजा के जिगयसा, ये जिगयसा हमें मंगल तक ले जा चुकी है वो जानना चाता है कि आखिर वो आदमी अंदर क्या करता है चारों और अफाएं फैलने लगी, अरे वो कुछ करता है, उसमें अंदर किसी को रखा हुआ है हो सकता है कि वो दुश्मन का जासूस हो, वो अचानक यहां आ गया, वो वहां क्या करता है हर कोई पूरा महल काना फूसी करने लगा कि वो उस कमरे में क्या करता है हर कोई उस कमरे में जाकना चाता है मगर हमेशा ताला लगा रहता है वो आदमी अंदर जाता है थोड़ा समय बिता कर बहार आता है खास तोर पर अगर कोई महत्वपून काम होना है वो अंदर चले जाता है हर तरह की अफ़ाई उड़ी तो एक दिन राजा से रहा नहीं गया राजा ने उस आदमी से पूछा मैं देखना चाता हूँ कि उस कमरे में क्या है उसने कहा आपने मुझसे एक वादा किया था अगर आप वादा तोड़ते हैं तो मैं चला जाऊंगा राजा ने खुद पर काबू किया वो उन्हें खोना नहीं चाता वो बहुत बुधिमान है और फिर उसके दूसरे दरबारी उसके कान भरने लगे आप कुछ क्यों नहीं करते पता नहीं अंदर क्या चल रहा है कुछ खतरनाक हो सकता है ये हो सकता है वो हो सकता है एक दिन जब वो नहीं थे, उन्होंने दर्वाजा तोड़ा और अंदर चले गए और उन्होंने चारों और देखा, कमरा खाली था, कोई फरनिचर या कुछ भी नहीं बस खाली कमरा, उन्हें कुछ नहीं मिला, वो यहां क्या करता है? फिर एक कोने में, उन्हें बहुत पुराने कपड़े लटके हुए मिले और एक भिक्षा का कटोरा, उन्होंने पास जाकर देखा, उन्हें समझ नहीं आ रहा था, कि ये क्या है? फिर वो अंदर आये और बोले, तो देख लिए आपने? राजा ने पूछा, आप यहां क्या करते हैं? वो बोले, जब भी मुझे कोई एहम फैसला करना होता है, मैं यहां आता हूँ, अपने पुराने कपड़े पहनता हूँ, और भिक्षा का कटोरा लेकर बैठता हूँ, ताकि मैं साफ साफ, मैं महल की सारी चीजों में फसना नहीं चाहता, मैं अपनी समझ को खोना नहीं चाह तो मैं यहां आता हूँ, यह कपड़े पहन कर, अपना कटोरा लेकर बैठता हूँ, फैसला करता हूँ और बाहर आता हूँ, मगर आपने वादा तोड़ दिया है, और वो चले गए ध्यान आपके लिए यही है, हर दिन जब आप बैठते हैं, आप खुद को निर्वस्तर कर लें, आपको इसके लिए कुछ नहीं करना है, बस जब आप यहां बैठें, देखिए, कोई भी चीज जो बनाई गई होती है, उसे लगातार आपकी मदद की जरूरत होती है, है ना मान लीजी, अगर आप एक जूट बोलते हैं, उसे बनाई रखने के लिए लगातार आपकी मदद की जरूरत है, है ना, लेकिन अगर कोई चीज सच है, तो आप उसे भूल भी सकते हैं, फिर भी वो मौजूद रहेगी, है ना, आपको मेरी बात समझ आई, अगर कोई चीज सच है, अगर आप उसे भूल भी जाएं, वो फिर भी मौजूद रहेगी, लेकिन अगर वो एक जूट है, आपको उसे बनाई रखना पड़ेगा, आपकी परसनालिटी एक जूट है, आपका जीव, आपका अस्तित्व ही सच है, आपको उसे बनाई नहीं रखना है, वो वै के साथ कुछ कर पड़ है